नालंदा में एक बार फिर अवैद संबंद में युवक के हत्या किये जाने के संसनी खेज वारदात घटी है मृतक के पैशान सेखो पुरस राय थानाच शेत्र के अमबारी गाउनिवासी बुंदेल रवेदास का थारा वर्से पुत्र विक्रम कुमार है परीजन गाउं के ही एक युवक पर हत्या कर्शो को नदी में फैकने का आरोप लगा रहे हैं दो दिन पहले बिंद थनाच शेत्र के सोयवा नदी के जाडी में युवक का शौ मिला था मृतक के भाई ने बताया कि गाउं के ही दो बच्चो की मा के साथ उसका तीन सालों से प्रेम प्रशंग चल रहा था गाउं के ही सोनू और उसके परिवार वालों ने उसके भाई को 31 जुलाई को घर से बुला कर उसकी हत्या कर्शो को सोयवा नदी में फैक दिया था वह घर वालों को राजगीर घुमने जाने की बात कहकर निकला था गुरत तब है कि 30 जुलाई को सोनू ने अपनी पत्नी की शादी विक्रम से घर में बुला कर कर दी थी इसके बाद 31 जुलाई को सोनू ने विक्रम को फोन किया जिसका एक और्डियो भी वाईरल हो रहा है सदर डियस्पी डॉक्टर शिबली नोमानी ने बताया कि घर्टना के पीछे प्रत्थम द्रिष्टिया मामला प्रेम प्रसंग का प्रतीत हो रहा है फिलहाल पुलिस पुरे मामली की च्छान बीन में जुट गई है प्रेम प्रसंग को लेकर हत्या की बात बताई जा रही है जो वहां से 31 तारीक को मेला देखने के बारे निकले थे और उनका शवकार पहचान हुआ है इसका हम लोग उनके परिजन से पूस्ताच कर रहा है परिजन का कहना है लेकिन सारी बिंदों पे अभी हम लोग अनुसान नार प्राविंग की है सब्सक्राइब परिजन से आज हम लोग मिले हैं अभी आये हैं शवका पहचान हुआ है कि व हम लोग प्राविंग के हैं किस प्रकार करना पॉस्ट नहीं हुआ है